बात को नहीं। तो ये है अपने रामनिवास जी का घर आ रहा। बैठ जाओ आराम से। तो लास्ट टाइम रामनिवास जी से अपनी कद बात हुई? थोड़ा सो घूंघट ऊपर ले लेता।
रात को नौ बजे।
रात को नौ बजे।
हाँ।
तो क्या बात हुई वो जरा आपसे जानना चाहेंगे हम लोग कि उस दिन क्या बात हुई और कितना खुशी का माहौल आप दोनों के बीच में था।
खुशी का अच्छा खासा माहौल था। सुबह बोले छः बजे सीकर पहुँच के खाली करके और आठ बजे के लगभग घर पे पहुँच जाऊँगा।
हम्म,
और वैसे कुछ घर के लिए सामान ले रखा था और सुबह जल्दी से जल्दी मैं आ जाऊँगा और आठ हज़ार रुपये मेरे को इनाम में मिलेंगे।
अच्छा
छः बजे से पहले खाली करने आराम से चल रहे थे उस टाइम पे तो बोले खाना खा के ठीक है आप तो सो जाओ और मैं चल रहा हूँ सुबह आ जाऊँगा घर पे।
अच्छा। तो मतलब हम्म, तो जब ये हादसा हुआ उस वक्त शायद उसी गाड़ी में आपके लिए भी पेपर आया होगा रीट का, क्योंकि आप भी रीट का पेपर देने गए थे।
हाँ मैं भी रीट का पेपर देने गई थी।
तो आपका सेंटर वो कहाँ आया था?
रिंगस।
रिंगस आया था क्या?
हाँ।
तो आपको ये हादसा हुआ ये कब पता लगा?
मेरे को सुबह पता लगा आठ बजे।
तो उसके बाद में भी आपने कलेजा कठोर करके पेपर दे के आए आप?
कठोर क्या करके मेरे को तो यहाँ से दो दिन तो बेहोशी की हालत में ऐसे फिर डॉक्टर वगैरह बुला बुलो के ऐसे बोला अटेंड तो करो आप।
हम्म,
तो ज़बरदस्ती घर वालों ने मेरे जेठ जेठानी वो बोले ऐसा करने से क्या होगा अब इंसान तो गया लेकिन फिर भी जो कुछ है इतना पढ़ा है पहले का क्या पता कुछ हो ही जाए सिलेक्शन वगैरह।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि जाने वाला तो चला गया घर का मुखिया, लेकिन अब बच्चे के लिए तो आपको कम से कम मेहनत करनी होगी। तो कुछ बातें और हैं। लास्ट टाइम कब आए थे घर पे?
लास्ट टाइम दस जून को गए थे यहाँ से घर से।
हम्म, तो लगभग तीन महीने से ऊपर का समय हो गया है।
उसके बाद नहीं। हाँ।
तो गाड़ी चलाते उनको कब कितना वक्त हो गया?
इस सेठ की गाड़ी चलाते वक्त तो लगभग बारह महीने के लगभग हो गए।
तो ग्यारह बारह महीने हो गए।
ग्यारह बारह महीने। हाँ।
तो अमूमन जो भी ड्राइवर रहता है वो तीन चार महीने से आता है, तो सैलरी वगैरह भी तीन चार महीने की एक साथ ही घर पे दे के जाते हैं, क्योंकि हर महीने शायद नहीं भेज पाते हैं कोई भी कारण से।
हाँ सही है वो तो।
तो आपको लास्ट टाइम उन्होंने सैलरी है वो कब भेजी थी?
वैसे लास्ट टाइम सैलरी की तो ये है कि जैसे कभी कितने भेजती है वो फिक्स सैलरी वैसे नहीं भेजते थे।
हम्म, जो बन बन पड़ता था वो भेज देते थे।
हाँ हाँ।
तो अभी जो मतलब हादसा हो के आज लगभग पंद्रह दिन होने को आ गए हैं, लेकिन आज तक कोई नेता नांगला या जो भी कोई जनप्रतिनिधि है या कोई भी राज्य सरकार का नुमाइंदा कोई भी आपके घर पे आया ढांढस बंधाने के लिए?
फिलहाल तो कुछ भी ऐसा कुछ है नहीं।
कोई भी नहीं है।
नहीं।
तो अब घर की परिस्थिति है वो तो हम भी देख पा रहे हैं और आपके तो सामने है, तो अब आगे का बिल्कुल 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 बिल्कुल, वो तो दिखाई दे रहा है।
सामने क्या गुजर ही रहे हैं हम तो इस परिस्थिति से। वो तो सामने लेट बात की समस्या है, रास्ते की समस्या है, पानी की समस्या है, सारा सब कुछ है। ये एक बच्चा है, इसका भी भरण पोषण करने में आपको पता ही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम दो जीव हैं, न आगे कोई सास सास ससुर है और नहीं फिर आप तो भाई बंधु का तो समझते ही हैं सब।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नहीं देखो, जिम्मेदारियां हैं वो जिस पे गुजरती है वो ही समझ पाता है, दूसरा शायद नहीं समझ पाए। लेकिन अब आप है वो क्या चाहते हो, क्योंकि आ, अभी तक न तो कोई, क्योंकि रीट पे का खासी जंग छिड़ी हुई है हर तरफ, ये पेपर लीक हो गया, ये हो गया, हादसा है वो कितने बजे हुआ, उस टाइम पे आपकी कब क्या बात हुई थी, जरा वो भी हमें बताइए।
अब हादसे का तो पता नहीं, लेकिन मैं बोल रही हूँ लास्ट नौ बजे बात हुई थी, ग्यारह बजे मैंने कॉल किया, उन्होंने अटेंड नहीं किया, तो मैं बार बार कॉल नहीं करा।
हम्म। हम्म।
मैंने सोचा कि सुबह में आ रहे हैं तो चल रहे होंगे, क्या पता कोई ट्रैफिक वगैरह है।
हम्म। हम्म।
तो सुबह में फ़ोन करा तो पुलिस वाले ने उठाया, बोला कंटेनर पलटी हो गया।
हम्म। हम्म। अच्छा।
उसके बाद मैंने घर वालों को फ़ोन किया, इधर उधर बातें होने लग गई बाद में तो माहौल वो
हम्म। हम्म। मतलब धरती है नीचे से खिसक चुकी थी तब तक, फोन आने तब तक।
हाँ हाँ।
तो अब है परिवार में आजीविका का साधन है वो क्या है आपके पास?
हमारे पास तो फिलहाल कुछ भी नहीं है आजीविका का साधन।
बेटा है वो कौन सी में पढ़ता है वो भी जरा।
बेटा सेवन्थ क्लास में पढ़ता है, गुड्डा जीपीएस स्कूल में।
और कहाँ पे पढ़ता है? अच्छा, तो स्कूल वालों की तरफ से कुछ आपको सहायता का या कुछ?
फिलहाल कोई सांत्वना नहीं है स्कूल की तरफ से, किसी की तरफ से कुछ भी नहीं है फिलहाल तक।
स्कूल की तरफ से राज्य सरकार कुछ भी नहीं है।
हाँ,
छब्बीस सत्ताईस लाख स्टूडेंटों के लिए जो पेपर कलकत्ता से लेके सीकर तक चले थे, उस आदमी को इनाम ये मिला है कि उसने अपनी ज़िंदगी दाव पे लगाई।
अपनी ज़िंदगी भी खो दी और हमारी दोनों की ज़िंदगी भी बर्बाद हो गई। पीछे से हम किसी लायक कुछ भी करने लायक नहीं बचे।
बिल्कुल बिल्कुल। तो जो भी हैं ये सुन रहे हैं तो एक बार इस घर की परिस्थिति देख लें, क्योंकि जो हुआ है परिवार के साथ बहुत बुरा हुआ है ना, भगवान किसी के साथ ऐसा करवाए। बाकी ये वही रामनिवास जी की धर्मपत्नी है जिनका रीट का पेपर ले रख के आ रहे थे कलकत्ता से, और जो भी ट्रक कंटेनर पलटार इनके हस्बैंड है उसमें। तो अब मांग है परिवार की, क्योंकि परिवार में दो ही आप सदस्य हो, आजीविका का कोई आपके पास साधन नहीं है, तो आपकी जो मांग है राज्य सरकार से या जिला कलेक्टर से या जो भी जनप्रतिनिधि हैं हमारे यहाँ के, उनसे आपकी क्या मांग है वो जरा बताइए हमें।
मांग तो जैसे अब अब हमारे सामने कुछ खाने पीने के लिए भी वो भी समस्या आ गई, तो अब आर्थिक सहायता के रूप में या फिर नौकरी वगैरह कुछ तो होना चाहिए ना हमारे पक्ष में, सोचना चाहिए सरकार को भी।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
सरकार की सेवा में ही काम।
इसी संबंधित जो ये हादसा हुआ है इससे संबंधित ही तो हुआ है।
बिल्कुल
तो फिर एक जब एक इंसान कमाने वाला है वो ही ऐसा कर देगा, वो ही उसके साथ ही ऐसा गलत हो जाएगा, तो फिर पीछे वाला परिवार।
बिल्कुल।
क्योंकि इस एग्ज़ाम से काफ़ी लोग हैं जो बच्चे हैं जो टीचर बनेंगे आने वाले समय में, और हमको आपको भी यही चाहेंगे कि राज्य सरकार नौकरी दे न दे, लेकिन आप अपने रीट के पेपर में उत्तीर्ण हो और आगे अपना परिवार का पालन पोषण अच्छे से कर पाओ।
हाँ, ऐसा तो होना ही चाहिए।
क्योंकि जो दुखों का पहाड़ था वो परिवार पे
उसका उसकी तो हमसे भरपाई ज़िंदगी भर भी नहीं होगी, लेकिन हम कैसे जैसे बच्चे का पेट भरण पोषण करना है, इसकी ज़िंदगी को बनाना है, हम भी तो कैसे तो खड़े होंगे ना फिर।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो
हम तो पूछने लायक ही नहीं बचे।
बिल्कुल
और मुद्दा ये भी तो है नहीं, चाहे तो वैसे सरकार की सर्विस में थे भाई, गवर्नमेंट का माल ही लेके आ रहे थे, वैसा अगर कोई कर्मचारी होता है सरकार का, उनको तो तुरंत इमीडिएट कैसे ध्यान देते हैं वो लोग।
बिल्कुल
ये भी तो एक माने तो एक्चुअल में पहले तो इनका ये बहुत सबसे बड़ा सरकार का गलती है, इतना बड़ा एग्जाम का रीट के पेपर थे, बिगर सिक्योरिटी के ये लोग गाड़ी भेजे कैसे? इनको एक्चुअल भेजना नहीं चाहिए, क्योंकि ये ऐसा छोटा मोटा काम रहता है, कितने लोगों की ज़िंदगी का भविष्य है इस पे।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
इनको कम से कम पूरा सिक्योरिटी के साथ अगर ये होता तो आज ये अनहोनी नहीं होती थी।
बिल्कुल बिल्कुल। और ड्राइवर भी कलकत्ता से एक ही ड्राइवर है जो गाड़ी लेके,
एक ही सिंगल, एक ही सिंगल, वो भी जितना टाइमिंग, इतना टाइमिंग में पहुंचना है पहुंचना ही है आपको, वो भी प्रेशर था सरकार का।
बिल्कुल। और दूसरा ये गाड़ी थी वो आपकी खुद की थी या किसी?
नहीं नहीं, दूसरे की चलाते थे वो, दूसरों की गाड़ी चलाते थे।
तो अभी दूसरे की जिसकी गाड़ी कंटेनर था जिसका, उसने कुछ आश्वासन दिया या सैलरी सैलरी वगैरह अपनी जो भी
कुछ भी नहीं दिया है, कुछ भी, कुछ भी, कोई भी, कोई किसी का भी आश्वासन नहीं, नहीं,
आश्वासन नहीं है, तो उनका ट्रांसपोर्टेशन वालों का क्या कहना है दिल्ली का?
कुछ भी, किसी का कुछ भी कोई नहीं खाने के लिए तैयार है
क्योंकि सैलरी वैलरी जो भी ड्यू थी या पीएफ वगैरह जो भी ड्यू था,
अभी तक, कोई कुछ भी नहीं बोल रहा, कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं।
कोई भी कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं है। तो सर जो भी है इस परिवार के साथ अनहोनी है वो हो चुकी है। ना तो अभी तक कोई सरकारी नुमाइंदा, ना कोई सरकार का बंदा, ना कोई कलेक्टर, ना कोई जो भी है, और जो भी नेता नांगले हैं वो सब चुनाव में खूब वादा करते हैं, लेकिन आज ये किसान परिवार, रियल किसान परिवार है, वो आपके सामने है। दो से ढाई बीघा ज़मीन है, परिवार में कोई कमाने वाला नहीं है और घर में हर ओर आंसू ही नज़र आ रहे हैं। आगे अब देखना होगा क्या होता है, लेकिन अभी तक जो हुआ है वो इस परिवार के लिए दुखद है। बाकी ये रामनिवास जी के साले हैं, वो अब आए हैं, उनसे भी थोड़ा जान लेते हैं।
शादी को कितना साल हो गया बहन की शादी को?
दस बारह साल हो गए सर।
दस बारह साल हो गए। तो जॉब वगैरह जो भी ये ड्राइवर थे, तो अब ट्रांसपोर्टेशन कंपनी है ना कोई राज्य सरकार है ना कोई नेता नांगल है, किसी और से कोई आश्वासन नहीं मिला है।
हम्म, हम्म। नहीं सर, अभी तक कुछ नहीं मिला।
और सबसे बड़ी ताजुब की बात है कि ये हादसा होने के बाद में भी आपकी बहन ने रीट का एग्जाम दिया है।
बिल्कुल सर।
तो हौसले तो इन्होंने भी काफ़ी रखे हैं।
नहीं सर, राजनीति मेन बात तो ये है सर कि जब कंटेनर पलट पलटी खाया था तो उसमें अब फिलहाल में बातें ये हो रही हैं कि जैसे मान लो लोग ये बातें कर रहे हैं कि सर ये उसमें कोई राजनीतिक हाथ है, इसमें ऐसा हो गया वैसा हो गया, पेपर के मामले इसको एस ओ जी एस ओ जी को उसको जांच के लिए भी सौंपा है, तो ये चीज़ें गलत हो रही है सर।
हम्म। हम्म।
हालांकि सहारे तो बात सहारे की तो बात बहुत अलग है, उन लोगों का मतलब कमेंट्स ही कुछ अलग है।
हम्म। बिल्कुल। और एक सत्ताईस लाख लगभग स्टूडेंटों ने रीट का एग्ज़ाम दिया है, तो वो एग्ज़ाम में के टाइम से अगर दो घंटे भी लेट होता पेपर तो पूरी सरकार अस्त व्यस्त हो जाती।
हम्म,
उस आदमी ने पूरी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाई और राजस्थान गाड़ी वक्त पे पहुंचाई।
बिल्कुल सर।
अब जो भी देखो हादसा हुआ वो न प्रत्यक्षदर्शी आप थे न मैं था, जो भी थे, लेकिन आप लोग जब सूचना पे वहां पहुंचे तो क्या नज़ारा था वो आपसे जरूर जानना चाहेंगे।
कब सर?
जब हादसा हुआ था और उस आप लोग दूसरे दिन सुबह पहुंचे थे तो क्या वहाँ पे जो कंटेनर था वहाँ पे क्या नज़ारा था वो जानना चाहेंगे आपसे, क्या दृश्य था?
हम्म। नहीं, वहाँ पे सर वो था, हम वहाँ पे गए थे तो वहाँ की एक जो आवारा पशु था वो मरा पड़ा था, ठीक है।
हम्म।
साथ में दो गार्ड थे, एक अपने जो जीजा जी रामनिया जी वो थे, ठीक है।
हम्म।
तो उनकी ऑन द स्पॉट डेथ हो चुकी थी।
हम्म।
और साथ में दो गार्ड थे, उनमें से एक गार्ड का पैर वगैरह कट गया था, उनकी भी डेथ हो गई थी।
हम्म।
अब बता रहे हैं कि एक गार्ड अभी तक भी जीवित है, ठीक है। अब मतलब नई नई बातें सामने निकल के ये आ रही हैं कि फिलहाल में ये बोल रहे हैं कि सर उस कंटेनर को ज़बरदस्ती पलटवा गया था, तो उसके लिए हम वो जांच करवाएंगे, ये करवाएंगे। जो भ्रष्ट नेता हैं वो उस मैटर को राजनीतिक मैटर में तब्दील कर रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, काफ़ी मतलब ज्ञापन वगैरह भी दिए जा रहे हैं और कुछ नेता है वो सड़कों पे भी बैठे हैं रीट एग्जाम को लेके, लेकिन पशु धन अगर सामने आ जाता है तो शायद इतना बड़ा हादसा सवालिया निशान उठाता है। देखो मैं तो यही कहना चाहूँगा।
नहीं, बिल्कुल सही है सर। पशु को बचाने के चक्कर में ही मतलब ये इतना बड़ा हादसा हुआ था, अपने वरना अपनी जान कौन गंवाता है, सबको अपनी जान प्यारी है।
बिल्कुल। तो आप लोग जब सुबह पहुंचे तो कंटेनर एकदम बिखरा पड़ा था या क्या पूरा?
बिल्कुल पलटी खाया हुआ था।
और पेपर वगैरह वो किस कंडीशन में थे?
नहीं, उनको तो रात को पुलिस ने अपने गिरफ्त में ले लिया था और सही सलामत पहुंचा दिया था।
अच्छा, पुलिस ने अपने तुरंत ही कंटेनर खाली कर दिया था एक्सीडेंट के बाद ही?
हाँ। हाँ, खाली करवा दिया था वहाँ से।
अच्छा, तो आप लोग गए थे तब कंटेनर में कुछ नहीं था?
नहीं, कुछ नहीं था, खाली था।
खाली था, बस सिक्योरिटी गार्ड के लोग खड़े थे वहाँ पे।
हाँ, वहाँ वो खड़े थे।
बिल्कुल। तो अब रामनिवास जी की धर्मपत्नी से है वो आखिरी कमेंट जान लेते हैं और जो भी इनकी मांग है या जो भी इनको राज्य के जो भी जिम्मेदार लोग हैं जो इस जिम्मेदारी को निभाना चाहते हैं वो एक बार इनके घर पे आएँ, कम से कम आर्थिक सहायता न सही सांत्वना बंधाने के लिए आएँ। तो आप क्या कहना चाहते हैं वो लास्ट कमेंट आपके।
अब कहने के लिए तो जो कुछ भी मैंने कह भी दिया है और आपके सामने भी है, इसमें या आर्थिक सहायता, नौकरी वगैरह जो भी है, मतलब सहायता तो होनी चाहिए।
बिल्कुल, क्योंकि परिवार का पालन पोषण है,
पालन पोषण सारी ज़िम्मेदारी मेरे ही ऊपर है, एक बच्चा है।
अब अब आपके ऊपर ही आ गए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
ये बच्चा भी आप सेवन्थ क्लास में आप देख लो किस कंडीशन में है हम।
बिल्कुल। तो रामनिवास जी का बेटा है, उससे भी दो शब्द ही बात करेंगे, लेकिन बात जरूर करेंगे। कौन सी क्लास पढ़ते हो बेटा?
सेवन्थ।
सेवन्थ में। कहाँ पे?
गुड्डा।
बुड्ढा। तो बाकी दोस्तों जो भी है सरकारी नुमाइंदे, उनसे निवेदन है कि कम से कम, ज़्यादा कुछ नहीं, आके इस परिवार को सांत्वना बंधाओ। बाकी रीट का एग्जाम है वो रामनिवास जी की धर्मपत्नी ने भी दिया है, तो इनको बेस्ट ऑफ लक कि इनका भी सिलेक्शन हो और अपने परिवार की जिम्मेदारी निभाए। लेकिन जब तक जिम्मेदारियां न निभाई जाए, कम से कम सरकारी नुमाइंदे या जो जिम्मेदार लोग हैं वो इनके पास आएँ और सांत्वना बंधाएं। तो इसी के साथ आज का ये लाइव है वो पहली बार दुख भरा हुआ है, लेकिन एक बड़ा इंटरव्यू था रीट एग्जाम को लेके, क्योंकि रीट एग्जाम में लगभग 27 लाख स्टूडेंटों ने एग्जाम दिया था और उसी एग्जाम के पेपर लेके हमारे सिंगनौर के गोदारा के पास के रामनिवास जी हैं, वो कलकत्ता से निकले थे सीकर के लिए। और घर वालों और उनके बीच जब भी बात हुई तो एक खुशी का माहौल था, क्योंकि घर पे आना था, शॉपिंग वगैरह भी की थी। और धर्मपत्नी से रात 9 बजे बात हुई थी कि सुबह 8 बजे घर पे पहुंचेंगे, लेकिन होने को किसको पता था कि 8 बजे वो नहीं, उनका पार्थिव देह है इस घर में पहुंचेगा। तो अब जो भी जिम्मेदार लोग हैं वो अपनी जिम्मेदारी निभाएं, आगे आएं और इस परिवार के लिए जो कर सकते हैं उतना करें। धन्यवाद।